जिस उम्र में लोग कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं उस उम्र में आप पार्षद बन गए, कैसे आप जनप्रतिनिधि बन गए?
लोगों को लगता था बच्चा है नहीं कर पाएगा, बच्चा है नहीं कर पाएगा। हम जब भी मैं जाते थे वोट मांगने के लिए तो ये तो बच्चा है, इसको क्या वोट देंगे, और मैं पार्षद बन गया। थोड़ा सा डर गया था, बन गया हूँ अब कैसे करूँगा।
डिस्ट्रिक्ट यूथ कांग्रेस का निर्वाचन हो रहा था जिसमें आपने भी नामांकन दाखिल किया था, क्या आपको एडजस्ट करने के लिए N.S.U.I. जिलाध्यक्ष में शिफ्ट किया गया?
जब बाकी जिलों का लिस्ट जारी हुआ इससे पहले, तब मेरा नाम नहीं था।
पार्षद विजय सलाम से N.S.U.I. District President नया टाइटल आपके साथ जुड़ गया है, कैसा लग रहा है?
हाँ, अच्छा लग रहा है और अब थोड़ा सा हड़बड़ाहट भी हो गया है कि दो दो काम करना पड़ेगा, छात्रों के हित के लिए भी काम करना है और वार्ड के लिए भी काम करना है।
तो आपने कॉलेजों की बात की, यहाँ पे फैकल्टी की कमी सुनाई देती है कॉलेजों में, तो इस पर आप क्या करेंगे?
उनके साथ काम करने का एक अलग ही जुनून, वो कभी थकते नहीं है। कितना भी बड़ा प्रोग्राम करा दो, हम थक जाएंगे, मतलब बैठ जाएंगे, वो मतलब अंदर से उनके अंदर है कि है कुछ करना है।
किसी भी राजनीतिक दल में देखा जाता है गुटबाजी की खबरें आती है, जो नेता होते हैं, कार्यकर्ता होते हैं, कई गुटों में बटे होते हैं। इसे N.S.U.I. को आप एकजुट रखने के लिए क्या प्रयास करेंगे?
2014 की बात है, अच्छे से याद है मेरे को, विधानसभा चुनाव हुए थे जब चंदन कश्यप जी चुनाव लड़े थे और हार गए थे। उसी समय एक मेरे अंदर आया कि हार जीत तो लगा रहता है, संघर्ष करना चाहिए, संघर्ष करते गए। बस्तर से मैं आपको बता दूं, हमारे प्रदेश के तीन उपाध्यक्ष हैं। एक आदित्य सिंह बिसेन जी हैं, बड़े भाई मानता हूं मैं उनको, हमेशा से उनका भी सहयोग रहा है। दूसरा
नमस्कार, मैं पुष्पेंद्र सिंह ठाकुर Bastar Varta में आप सबका स्वागत करता हूं। छत्तीसगढ़ में डेढ़ साल बाद विधानसभा चुनाव होने वाला है। सभी राजनीतिक पार्टियां तैयारी में जुट गई हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए छत्तीसगढ़ में सत्ताधारी पार्टी कांग्रेस ने नारायणपुर जिले में नए N.S.U.I. जिलाध्यक्ष की नियुक्ति की है। मेरे साथ मौजूद हैं N.S.U.I. के नवनियुक्त जिलाध्यक्ष विजय सलाम जी। आइए बात करते हैं। सबसे पहले Bastar Varta में आपका स्वागत है और आपको बहुत बहुत बधाई N.S.U.I. District President बनने पर।
धन्यवाद भाई ठाकुर, अच्छा लग रहा है आप मेरे को बुलाए अपने इस चैनल में, उसके लिए मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ।
विजय सलाम कौन है, अपना परिचय हमारे दर्शकों को दीजिए।
मैं कॉलेज के उन छात्राओं के साथ हमेशा खड़ा रहता हूँ और जब भी उनकी समस्या मेरे तक पहुँचती है तो मेरे को लगता है उनका समस्या मेरा समस्या। मैं छात्रों के बीच से ही अप, अपना पहचान बनाया और आज कहीं ना कहीं मेरे काम को देखते हुए मैं राजनीति में 2014 से मैंने कदम रखी थी और 2014 में मैं N.S.U.I. जिला उपाध्यक्ष भी था। छोटे छोटे कार्य कार्यक्रमों को करता गया और आज हमारे प्रदेश के नए प्रदेश अध्यक्ष N.S.U.I. के नीरज पांडे जी के द्वारा N.S.U.I. नारायणपुर जिले की कमान मेरे को सौंपी। तो इसी के साथ मेरे को लगता है कि आज विजय सलाम को लोग सुनते हैं या कहीं बात करते हैं तो ये जानते हैं कि छात्र नेता हमारा बड़ा भाई। जी।
पार्षद विजय सलाम से N.S.U.I. District President नया टाइटल आपके साथ जुड़ गया है, कैसा लग रहा है?
हाँ, अच्छा लग रहा है और अब थोड़ा सा हड़बड़ाहट भी हो गया है कि दो दो काम करना पड़ेगा, छात्रों के हित के लिए भी काम करना है और वार्ड के लिए भी काम करना है, तो थोड़ा सा अभी फील तो अच्छा नहीं हो पा रहा है। संभलना समय लगेगा थोड़ा सा काम को समझने में, काम को धीरे धीरे करते जाऊंगा तो बाकी कोई दिक्कत नहीं है, हो जाएगा।
राजनीति में आपका कैसे आना हुआ?
ये स्कूल समय से ही मैं जुड़ा हुआ था राजनीति में। हमारे बड़े भैया अमित भद्र जी हैं, वो स्कूल समय से उन, उन, मेरा उन, उनसे संपर्क था। तो स्कूल में मेरे को स्कूल का जो अध्यक्ष होता है, N.S.U.I. से स्कूल यूनिट का अध्यक्ष बनाए थे। वहीं से मैं छोटे छोटे कार्यक्रमों में आता गया <clears throat> और 2014 की बात है, अच्छे से याद है मेरे को, विधानसभा चुनाव हुए थे जब चंदन कश्यप जी चुनाव लड़े थे और हार गए थे। उसी समय एक मेरे अंदर आया कि हार जीत तो लगा रहता है, संघर्ष करना चाहिए। संघर्ष करते गए और स्कूल यूनिटों में मैं अच्छा पकड़ बनाया, कॉलेजों में भी कोशिश रहा कि छात्रों के बीच पहुंचूं, उनकी समस्याओं सुनूं। तो और अच्छा काम करते साथ मेरे जो नारायणपुर के लीडर हैं जिला कांग्रेस कमेटी के, मेरे काम को देखते हुए मेरे को पार्षद का टिकट भी दिए और मैं उनके भरोसों का कायम करके दिखाया और चुनाव जीत के भी आया। जी।
जिस उम्र में लोग कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं उस उम्र में आप पार्षद बन गए, कैसे आप जनप्रतिनिधि बन गए, कैसे ये संभव हो पाया?
शुरू से मेरा राजनीति में एक अलग लेवल से लगाव था। मैं पहले से ही छोटे-छोटे कामों में किसी की मदद करना, वार्ड में ही छोटे-छोटे किसी घर की समस्या है या किसी को <clears throat> कुछ समस्या है तो उस चीज़ों में लगा रहता था। और ज़्यादातर मेरे को यही अच्छा लगता है कि हम दूसरों की मदद कर सकें। और मैं मेरे को जहाँ तक लगा कि कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम वगैरह ठीक है, करते हैं सब, सब लगे हुए रहते हैं। मैं सोचा चलो यार राजनीति में सब सेवा करके देखते हैं। तो एक मौका मिला कि पार्षद टिकट मिला, मैं जीत भी गया और आज लोगों के बीच काम कर रहा हूँ।
पार्षद आप बन गए हैं, कम उम्र में आप पार्षद बन गए हैं, जनता ने आपको कितना एक्सेप्ट किया है, नगर पालिका में अधिकारियों ने आपको कितना एक्सेप्ट किया है?
सभी अच्छे से रिस्पांस देते हैं, काम बढ़िया होता है और लोग जब भी उनको कुछ समस्या होता है तो तुरंत मेरे को फ़ोन करते, रिस्पांस अच्छा मिल रहा है मेरे को। कहीं ना कहीं उनको लगता है कि कोई मेरे से बड़ा है तो हमारा छो-, छोटा भाई बना है तो काम के लिए तुरंत बोल देते हैं। कोई बड़े, बड़े बुजुर्ग हैं उनको लगता है कि हमारे घर का लड़का बना है, तो मेरे को ऐसा महसूस नहीं होता कि मैं दूसरे पार्टी का हूँ या पार्टी में। वो सोचते हैं कि हमारे घर का लड़का है, हम एक बार इसको बोलेंगे तो हमारा काम होगा। और मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश यही करता हूँ कि किसी का भी काम जल्द से जल्द हो। अधिकारियों का, अधिकारी भी अच्छा रिस्पांस देते हैं, उनको भी अच्छा लगता है कि यंग लड़का है, हर चीज़ में अपना <clears throat> एक राय देते रहता है, ये करना चाहिए। जैसे अभी बात चला है अपने यहाँ दो स्टेडियम है, बड़ी बड़ी स्टेडियम, तो मैंने ही प-, प्रस्ताव बना के दिया था कि वहाँ पे लाइट लगना चाहिए। भिलाई में देखा अच्छा, वहाँ पे जो बड़ी बड़ी लाइटें रहती हैं, जैसे यहाँ के जो युवा साथी हैं सुबह सुबह दौड़ने के लिए निकलते हैं, कहीं क्रिकेट खेलने, तो रोशनी की व्यवस्था हो जाएगी तो अच्छा चीज़ होगा। तो अधिकारियों को भी जब ये सब बात सुनते हैं ना तो लगता है कि नहीं यार कोई लड़का है, यंग लड़का है, अच्छा काम के बारे में बोलता है, रिस्पांस भी अच्छा मिलता है मेरे को। जी।
नगर पालिका के एक वार्ड से N.S.U.I. में पूरे ज़िले की जिम्मेदारी आपको सौंपी गई है, आप मेंटली प्रिपेयर हैं?
थोड़ा बहुत अभी नहीं हूँ, पर प्रिपेयर तो मेरे लिए अच्छा ये हो गया कि सभी कॉलेजों में मेरा पकड़ है। सभी कोई की जैसे यहाँ पे, अ, तीन आईटीआई है, आश्रम में है एक, एक महिला आईटीआई है और एक संयुक्त आईटीआई है, एक पॉलीटेक्निकल है, कृषि विद्यालय है और एक हमारा आत्मानंद महाविद्यालय। तो सभी जगह मेरा पकड़ है, सभी जगह सभी हमारे लड़के हैं, भाई हैं, सब पढ़ते हैं कॉलेजों में, तो मेरे को कहीं दिक्कत नहीं होगा बिल्कुल भी। जी।
आप N.S.U.I. के अध्यक्ष हैं, जैसे आपने कॉलेजों की बात की, यहाँ पे फैकल्टी की कमी सुनाई देती है कॉलेजों में, तो इस पर आप क्या करेंगे?
हमारे सबसे बड़ी बात यह है कि आत्मानंद महाविद्यालय में हमारा सबसे पुराना विद्यालय है और अच्छा भी है। यहाँ दूर दूर से लोग दूसरे ज़िला से भी यहाँ पढ़ने के लिए आते हैं। काफ़ी टीच सबसे ज़्यादा दिक्कत कहाँ होता है, टीचर आते हैं और ऊपर का अप्रोच लगा के निकल जाते हैं। तो उसको रोकने के लिए हम अब, अब जिम्मेदारी मेरे को मिला है जिला अध्यक्ष की, तो अब पूरी कोशिश करूँगा कि पहले हमारे नारायणपुर में स्टाफ पूरे हों, उसके बाद ही किसी का ट्रांसफ़र। मैक्सिमम क्या होता है, अगर मैं किसी भी टीचर को देख लिया, वो अपना मंत्रियों से पकड़ बना के लेटर लेके आ जाते हैं और ट्रांसफ़र करके चले जाते हैं। इसी चक्कर में नारायणपुर के आत्मानंद में थोड़े से टीचरों की कमी है। बाकी सब आगे देखते हैं, अभी थोड़ा सा बात करेंगे टीचरों से और टीचरों की मांग भी करेंगे।
स्टूडेंटों की यदि हम बात करें तो काफ़ी सारी परेशानियाँ हैं। हाल ही में न्यूज़ चैनलों के माध्यम से पता चला कि कई सारे स्कूल हैं जर्जर स्थिति में और वहाँ पे स्कूलें संचालित हो रही है, स्कूल के अंदर पानी घुस रहा है, तो इन समस्याओं का निपटारा आप कैसे करेंगे?
आ, मेरे को भी कुछ समय पहले ही पता चला है कि एक स्कूल है जहाँ पे पानी घुसता है। उसके लिए अभी मैं पहले तो थोड़ा सा अभी दो चार दिन ही हुआ है मेरे को जिला अध्यक्ष बने। पहले मैं मैं मेरी खुद की एक कोशिश रहेगी, कॉलेजों में तो है मेरी पकड़, लेकिन मैं चाहता हूँ कि हमारे जो स्कूल हैं, जो अंदरूनी स्कूल है, यहाँ हायर सेकेंडरी स्कूल पंद्रह स्कूल है शायद यहाँ, तो उन स्कूलों में पहुँचने का कोशिश करूँगा और ये देखूँगा कि क्या हालत है वहाँ की। अगर हालत ठीक है तो अच्छी बात है, नहीं होगी तो हमारे डीओ साहब, कलेक्टर साहब से मुलाकात करके उनको सुधराव के लिए कुछ उपाय निकाला जाए।
किसी भी राजनीतिक दल में देखा जाता है गुटबाजी की खबरें आती है, जो नेता होते हैं, कार्यकर्ता होते हैं, कई गुटों में बटे होते हैं। इसे N.S.U.I. को आप एकजुट रखने के लिए क्या प्रयास करेंगे?
मैं यही चीज़ लोगों में बताते रहता हूँ कि अगर मैं तुम्हारे साथ हूँ तो तुम ये समझ के चलो कि हमारे साथ भाई खड़ा है। ये मत समझो कि एक नारायणपुर N.S.U.I. का जिला अध्यक्ष है, आज है कल हमको हमारा साथ छोड़ दे। मेरे जितने भी भाई हैं जो मेरे साथ जुड़े हैं, मैं उनको अपने भाई के तरह ट्रीट करता हूँ। जब भी उनको मेरी ज़रूरत होती है मैं हमेशा उनके लिए खड़ा रहता हूँ। तो मेरे पार्टी में मेरे लिए किसी के प्रति निराशाजनक बात नहीं रही है। अभी भी मैं जिला अध्यक्ष बना हूँ तो काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला है मेरे को यहाँ पे। सब में खुशी की लहर है कि हमारे बीच का भाई बना है जो हमेशा हमारे लिए खड़ा रहता है। मैं मेरा अगर कोई भाई रात को दो बजे फ़ोन करता है, जागा हूँ, तो मैं ज़रूर उसके साथ खड़ा होने का कोशिश करता हूँ।
राजनीति में सब पद पोस्ट के लिए कई लोग आते हैं, आप भी अभी जनप्रतिनिधि भी है, संगठन में आपको बड़ी जिम्मेदारी मिली है। जो आने वाले जो, जो लोग हैं राजनीति में आना चाहते हैं, उन्हें अपने संघर्ष के बारे में बताइए।
मैं जब मैं स्कूल में था, किसी चीज़ को लेके हमारे प्रिंसिपल सर से ना नुकुर हो गए, मेरे को डांट दिए, कुछ हुए, तो उस समय अमित भैया के पास गया मैं, भैया ऐसी ऐसी बात है, एक काम है छोटा सा मेरा। अमित भैया मेरे साथ गए, प्रिंसिपल सर से मिले भी और मेरा काम हो भी गया। उस दिन मेरे को समझ आया कि राजनीति में थोड़ी बहुत पकड़ रखनी चाहिए। स्कूल यूनिट से फिर मैं कॉलेज में गया, कॉलेज में भी हर छोटी छोटी समस्याओं को लेके हम लोग प्रिंसिपल के पास चले जाते थे, सर ये इस समस्या है, तो वो कहीं ना कहीं उस समय से रिस्पांस मेरे को मिलता था। और लोग जब मैं कॉलेज में था तो मेरा नाम लेके नहीं बुलाते थे, हमारा नेता भाई करके बुलाते थे। वो चीज़ मेरे को अच्छा लगता था। छोटी छोटी समस्या स्टूडेंट बच्चों की लाइब्रेरी की समस्या, पानी की समस्या। जब हम मैं जब रायपुर कॉलेज में था तो वहाँ पे हम लोग देखे कि नया कॉलेज था हमारा, हॉस्टल भी नया था, तो वहाँ जो छात्र रहते थे हॉस्टल में, खाने पीने की बहुत समस्या रहती थी। तो वहाँ पे हम लोग एक धरना प्रदर्शन किए थे कि हमको आप फीस बराबर ले रहे हो तो खाने पीने की व्यवस्था भी अच्छे से होनी चाहिए। पंद्रह दिन का अल्टीमेट दिए थे, अब सोलहवां दिन से स्टार्ट हो गया और अच्छा रिस्पांस मिला। तो उसी समय से मेरे को कहीं ना कहीं लगा कि अब मेरे को राजनीति में जाना चाहिए, लोग पसंद भी कर रहे हैं और लोगों का काम भी आ रहा हूँ, तो मैं 2018 में मेरा ग्रेजुएशन हुआ। 2018 के बाद एक साल मैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए तैयारी भी कर रहा था। फिर घर की समस्याओं के साथ सब बाहर रहना भी थोड़ी मुश्किल थी मेरे लिए, तो मैं वापस आया नारायणपुर। नारायणपुर आया, छोटे-छोटे कार्यक्रमों में मैं लगा रहा। हम लोग यहाँ के नेट समस्या, नेट का जो सबसे बड़ा समस्या है यहाँ नेटवर्क का, उसके लिए तालाबंदी किए थे बीएसएनएल ऑफिस का। एक बार पंजाब नेशनल बैंक जो है वहाँ पे जो वहाँ खाता धारक हैं जो, उनके साथ बदसलूकी वहाँ के कर्मचारी कर रहे थे, उनके लिए धरना प्रदर्शन दिए। और बस स्टैंड जो अभी इतना अच्छा हो गया है डामरीकरण, उसमें पूरा गड्ढा हुआ करता था एक समय जब बीजेपी की सरकार थी। वहाँ के लिए हम लोग बेशरम का पौधा लगा के धरना प्रदर्शन किए थे। बहुत सारी छोटे-छोटे चीज़ है जिसमें मैं हर चीज़ में भागीदारी था कहीं ना कहीं भैया लोग के साथ। तो उस समय से मेरे को अच्छा रिस्पांस मिला। हमारे एक चीज़ हमारे में है कि आप अगर काम करते जाओगे तो आपको पुश करने वाले बहुत मिलेंगे। आप ये मत सोचो कि मैं कोई पद में नहीं हूँ, मैं किसी पद में भी नहीं था। 2014 में जब N.S.U.I. का ये इलेक्शन हुआ, मेरे को बाहर कॉलेज पढ़ने जाना था, तो उस समय ही मैं बन जाता जिला अध्यक्ष, लेकिन बाहर जाना था करके मैं बोला नहीं भैया दूसरे को अपन उस समय जयवट्टी को बनाए, जयवट्टी बना। फिर मैं रायपुर चला गया पढ़ने के लिए। फिर वापस जब आए तो संगठन में कोई पद नहीं मिला मेरे को, बोले आप अभी रुक जाइए। हाँ बोला ठीक है। धीरे धीरे अपन काम करते गए। पूर्व शिक्षा मंत्री केदार कश्यप जी की वाइफ जो मुन्नी बाई प्रकरण केस हुआ, उसमें भी हम लोग अच्छा प्रदर्शन किए। और हमारी एक मांग थी, हमेशा से रही थी, कॉलेज में एमएससी नहीं था, एमएससी का मांग किए, आज वो एमएससी भी खुल गया। और बहुत सारा चीज़ जो छोटी-छोटी समस्या है उसके लिए हम निरंतर लड़ते रहे। साइकिल स्टैंड नहीं हुआ करता था कॉलेज में, उसके लिए भी बाकायदा लेटर लिखे थे। कोरोना काल में इतना मतलब सबसे बड़ी विडम्बना ये रही कोरोना काल में किसी को निकलने नहीं दिया जाता था। हम दो तीन ग्रुप थे, कलेक्टर साहब से परमिशन लिए और ऐसे घर को चुनिंदा घर चुनते थे जो डेली विजिट में काम करते, रोज़ का काम करके रोज़ खाने वाले, उनके घर तक सहायता पहुंचाने का कोशिश करते थे। तो <clears throat> हुआ ये कि पार्टी के लोग मेरे को पसंद करने लगे कि बोले जनता के हित में काम करता है, इससे कांग्रेस के, कांग्रेस पार्टी के लिए भी थोड़ा अच्छा रहेगा। वो देखते हुए आज मेरे को दो हज़ार उन्नीस, उन्नीस बीस में पार्षद का टिकट दिए। लोगों को लगता था बच्चा है नहीं कर पाएगा, बच्चा है नहीं कर पाएगा। हम जब भी मैं जाते थे वोट मांगने के लिए तो ये तो बच्चा है, इसको क्या वोट देंगे। पर हम लोग का जो ग्रुप था, मेरे जो दोस्त थे, सब बोले नहीं करेंगे। और हम जहाँ भी जाते थे बस यही बोलते थे, अगर आप ये सोच रहे हो कि हम इसको वोट देंगे हमारा काम नहीं आएगा, आप ये सोच के वोट देना कि आपका भाई है, आपका बेटा है, आपका भतीजा है। अच्छा रिस्पांस मिला। मेरे वार्ड में दो तीन साल का रेशियो मैं बता रहा हूँ। कोई पाँच वोट से जीतता था, कोई दो वोट से, कोई सात वोट से, इस प्रकार का हो। लेकिन मेरा एक अच्छा रहा, सत्ताईस वोट से मैं जीता। मेरे को अच्छा रिस्पांस मिला सबका और मैं पार्षद बन गया। थोड़ा सा डर गया था, बन गया हूँ अब कैसे करूँगा। फिर धीरे धीरे हमारे बड़े भाई हैं प्रमोद नीलवाल जी, वो सहयोग करते गए, समझ आता गया। उसके बाद संगठन में कोई पद नहीं था, लगता था मेरे को भी कि पार्षद तो बन गया हूँ, अब क्या करना चाहिए। हमारा भाई उमेश कर्मा है, कॉलेज का पूर्व N.S.U.I. जिला अध्यक्ष वही था। तो उस वो बोला कि भैया आपको मैं मेरे साथ काम करना है। तो बोला ठीक है भाई, कर लेते हैं काम। तो उसके साथ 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 में मिल के अपन काम करते गए। छात्रों के बीच एक मेरा भी पकड़ बन गया साथ में कि चलो हो जाए। तो संगठन फिर अब हर तीन साल में चेंज होता है जिला अध्यक्ष। तो संगठन को ये लगा कि उमेश कर्मा के बाद अगर कर पाएगा तो विजय कर पाएगा। तो आज मेरे को N.S.U.I. जिला अध्यक्ष का पद दिए है, तो मैं गर्वान्वित महसूस करता हूँ कि एक छोटे से जो इस कभी राजनीति में ये नहीं सोचा था कि पार्षद बन जाएगा, आज N.S.U.I. का जिला अध्यक्ष हूँ, कल अच्छा काम करूँगा तो कल कुछ और रहूँ।
चूँकि आप स्टूडेंट लीडर बन चुके हैं, यहाँ हाईटेक लाइब्रेरी नहीं है कि अब पढ़ाई ऑनलाइन काफ़ी बढ़ गया है, तो नेटवर्क की कहीं ना कहीं उतना दुरुस्त नहीं है, तो इसके लिए आप क्या करेंगे?
अभी मेरा सबसे बड़ा, मैं तो सोच के रखा हूँ कि जुलाई के बाद, अभी तो कॉलेजों में एडमिशन चल रही है पूरे जगह, तो जुलाई के बाद जब अगस्त में कॉलेज स्टार्ट हो जाएगा, उस समय हम पहले ये देखेंगे कि छात्रों के बीच कि समस्या क्या है। अभी आप जैसे बताए लाइब्रेरी, बहुत सही बात बोले, लाइब्रेरी की समस्या और दूसरी बात यहाँ नेटवर्क की समस्या, थोड़ी अंदरूनी क्षेत्र होने के चक्कर में नेटवर्क की बहुत समस्या है। तो लाइब्रेरी के लिए कोशिश करेंगे कुछ अच्छा हो, नया बना हूँ तो नए काम करने में मज़ा भी आएगा। और ये मेरा पूरा कोशिश करे कि जिस काम के लिए हम भिड़े वो पूरा काम हो। लाइब्रेरी अच्छा सुझाव दिए, लाइब्रेरी बनाने की कोशिश करेंगे।
हाल ही में डिस्ट्रिक्ट यूथ कांग्रेस का निर्वाचन हो रहा था, जिसमें आपने भी नामांकन दाखिल किया था। क्या आपको एडजस्ट करने के लिए N.S.U.I. जिलाध्यक्ष में शिफ्ट किया गया?
नहीं, हुआ क्या, अब मैं चाह रहा था कि मैं युवा कांग्रेस चुनाव लड़ूं, पर हमारे जो लीडर हैं वो बोले कि उमेश कर्मा का भी कार्यकाल ख़त्म हो रहा है, अगर हर कोई आप लोग युवा कांग्रेस में चले जाओगे तो स्टूडेंट का लीडर कौन रहेगा, उनकी बातों को आगे कौन पहुंचाएगा। कहीं ना कहीं मैं स्टूडेंटों के साथ था, छात्रों के साथ हमेशा से रहा हूँ, तो उनको लगता है कि विजय अभी छात्रों के लिए काम करेगा। युवा कांग्रेस एक कांग्रेस बॉडी का एक अंग हो जाता है कि जब भी अगर हमको ज़रूरत पड़ता है तो युवा कांग्रेस, और N.S.U.I. जो है वो छात्रों के लिए हमेशा खड़ा रहता है। तो यहाँ के जो लोग हैं, जो सीनियर हैं कांग्रेस पार्टी के, उनको ऐसा लगा कि युवा कांग्रेस में मेरे लिए समय है। तो हमारे जिला अध्यक्ष जी मेरे को बोले, समझाए कि तू अभी रहने दे युवा कांग्रेस, तू एक काम कर, N S Y में रह, N S Y छात्रों के लिए काम कर और कांग्रेस पार्टी का नाम आगे बढ़ा। तो ये सोच के मेरे को बोले कि आप N S Y जिला में रहो और देखो।
विधायक सांसद का कितना साथ मिलता है, कितनी आपकी बातें सुनी जाती है?
सबसे पहले तो मैं धन्यवाद देता हूँ हमारे माननीय विधायक जी को, माननीय सांसद जी को, क्योंकि इन लोग हमेशा से मेरा सहयोग किए हैं। हमारे विधायक माननीय चंदन कश्यप जी हैं और हमारे क्षेत्र के लोकप्रिय <clears throat> जो बस्तर की आवाज़ दिल्ली तक उठाते हैं माननीय सांसद जी हैं। इन लोगों को मैं आधी रात को भी अगर फ़ोन लगाऊँगा छोटी छोटी समस्या के लिए तो मेरा फ़ोन ज़रूर उठाते हैं और मेरी बात सुनते हैं। इस चीज़ से मेरे को अच्छा लगता है। अभी जिला अध्यक्ष बना चंदन कश्यप जी का, विधायक जी का भी फ़ोन आया, बोले बहुत बहुत बधाई हो तुमको, अब छात्रों के हित में काम करना है, अच्छे से अच्छे काम करना है, कुछ भी सहयोग लगे हम लोग हैं। और हमेशा से सहयोग मिलता है, सांसद जी का भी मिलता है, विधायक जी का मिलता है। चंदन कश्यप जी से हम लोग जब सबसे पहले विधायक चुन के आए तो छात्रों का एक मंडल मिला था एमएससी का मांग करने के लिए, और तीन पाँच साल के अंदर ही एमएससी यहाँ खुल गया। पिछले पिछले बीजेपी शासनकाल में पंद्रह साल यहीं के शिक्षा मंत्री रहे, लेकिन ये सब चीज़ में वो ध्यान नहीं देते थे। एक चीज़ अच्छा लगता है हमारे जो विधायक हैं, और दूसरी बात चंदन कश्यप जी टीचर भी रहे हैं, छात्रों का बात अच्छे से वो जान सकते हैं कि क्या समस्या होती है, किस चीज़ में इनको समस्या होती है। जी।
एमएससी तो खुल गया, लेकिन क्या टीचर्स हैं?
अभी कुछ टीचर आए हुए हैं और कुछ टीचर की मांग भेजे हैं। धीरे धीरे मेन हो क्या रहा है, गर्ल्स कॉलेज भी अभी नया खुला है, तो दोनों को मर्ज कर दिए हैं, तो उनको पढ़ाने में थोड़ी दिक्कत हो रही है। और दूसरी बात, वो टीचर की मांग किए हैं, आगे कोशिश करूंगा कि मेरे नेतृत्व में टीचर जल्द से जल्द आए, नहीं तो अपन उच्च शिक्षा मंत्री उमेश पटेल जी से मिलेंगे और मिल के टीचरों की मांग करेंगे।
जब आप N S U I district president नियुक्त हुए उस वक्त आप दिल्ली में थे। N S U I प्रदेश अध्यक्ष नीरज पांडे जी, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष आकाश शर्मा जी समेत बस्तर के बड़े बड़े N S U I नेता थे, उनका क्या रिएक्शन था कि जब आप अध्यक्ष बने तो उनका क्या कहना था?
मैं मेरे को दिल्ली इसीलिए बुलाया गया था कि अब आप हमारे प्रदेश से नियुक्त नहीं हो गए, आप मजबूत लीडर हो, आपको हम राष्ट्रीय स्तर से नियुक्त करेंगे। आकाश भैया पूर्व N S U I प्रदेश अध्यक्ष हमेशा से मेरे को मार्गदर्शन देते आए हैं, छोटी छोटी बातों के लिए डांटते आए हैं, समझाते आए हैं। तो उनके साथ में मैं बिना पद में रहे काम किया हूँ। N S U I में किसी भी पद में नहीं था, जब वो कार्यकाल में थे तब मैं काम किया हूँ। तो उनके साथ काम करने का एक अलग ही जुनून, वो कभी थकते नहीं है। कितना भी बड़ा प्रोग्राम करा दो, हम थक जाएंगे, मतलब बैठ जाएंगे, वो मतलब अंदर से उनके अंदर है कि है कुछ करना है। तो दिल्ली मेरे को इसीलिए बुलाए थे कि आ तू यहाँ से तेरा नियुक्ति होगा। बोला ठीक, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के हाथों से ये नियुक्ति हुआ मेरा। जी।
बस्तर के बड़े लीडरों का कितना साथ मिलता है? N.S.U.I. लीडर जो जगदलपुर में है और भी हमारे बस्तर संभाग में जो ज़िले में लीडर हैं, उनका कितना सहयोग मिलता है?
बस्तर से मैं आपको बता दूँ, हमारे प्रदेश के तीन उपाध्यक्ष हैं। एक आदित्य सिंह बिसेन जी हैं, बड़े भाई मानता हूँ मैं उनको, हमेशा से उनका भी सहयोग रहा है। दूसरे हैं एक हरप्रीत कौर फरसगांव से N.S.U.I. प्रदेश उपाध्यक्ष, उनका भी हमेशा से सहयोग रहा है मेरा। तीसरा है चमन साहू जी, कांकेर से हैं, वो भी N.S.U.I. प्रदेश उपाध्यक्ष। मेरे लिए एक अच्छा हो गया है और अच्छा नहीं भी हुआ है समझे। तीन तीन उपाध्यक्ष हैं हमारे बस्तर संभाग में। छोटी छोटी गलती को नोटिस करेंगे वो लोग और पूरा प्रेशराइज करेंगे कि आप काम करो। और आ, मैं मेरे को एक चीज़ अच्छा लगा, जब बाकी ज़िलों का लिस्ट जारी हुआ इससे पहले, तब मेरा नाम नहीं था, तो मेरे को इन लोग बोले कि आएगा। मेरे ज़िला का लिस्ट नाम इसलिए रोक के रखे थे कि उनको समझ नहीं आ रहा है करना क्या है। फिर मैं भी बोला देख लो भैया जैसा भी है, तो फिर यहाँ के लीडरों से उन्होंने बात किया तो बोले कि विजय को तो विजय काम करेगा, तो फिर मेरे को दिए। और मेरे लिए एक अच्छी बात थी, जब मैं जिला अध्यक्ष बना तो प्रदेश के जो N.S.U.I. उपाध्यक्ष दो लीडर दिल्ली में मेरे साथ थे, तो मेरे लिए खुशी की बात थी कि मेरे को जब ये सौंप रहे हैं, कमान सौंप रहे हैं, तो मेरे साथ हमेशा इन लोग खड़े रहेंगे। ये अच्छा लग रहा है और आगे भी मेरे को उनका जो साथ मिलेगा तो और काम करने में मज़ा आएगा।
ये थे दोस्तों विजय सलाम, नवनियुक्त जिला अध्यक्ष N.S.U.I. नारायणपुर। स्टूडेंट परेशानियों से लेके कई मुद्दों पर हमने इनसे चर्चाएँ की। यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।